Hello friends, welcome back to my channel. Blackheads आमतौर पर नाक और उसके आसपास की जगहों पर हो जाते हैं। छोटे छोटे ब्लैक मार्क्स की तरह ये नज़र आने लगते हैं। blackheads खूबसूरती को ख़राब कर देते हैं। तो ज़्यादातर बड़े blackheads चेहरे पर दाग की तरह दिखते हैं, इसलिए इन्हें जितनी जल्दी हो सके दूर करना ही बेहतर होता है। चेहरे पर जो डेड सेल्स के नीचे ऑयल जमा होने के कारण है ना, स्किन पर छोटे-छोटे दाने के रूप में उब-, ये उभरने लगते हैं और देन फिर हवा के संपर्क में आकर ये काली पड़ जाती है। तो इसे हटाना थोड़ा मुश्किल होता है क्योंकि ये जड़ से स्किन के साथ जुड़ी होती है, तो ये आसानी से निकलने का नाम भी नहीं लेती है। तो आज इस वीडियो में कुछ घरेलू टिप्स लेके आई हूँ जिसके हेल्प से इस तरह के प्रॉब्लम्स से छुटकारा मिल जाएगा। हाँ, बट आगे बढ़ने से पहले एक रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें एंड बेल आइकन को क्लिक कर दें सो that मेरे लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। और अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दें। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला टिप तो यही है कि अंडा, एक कटोरी में अंडे के, अंडे का वाइट पार्ट लेना है और उसमें शहद मिला दे तो ज़्यादा अच्छा है। तो अंडे का वाइट पार्ट और शहद, इन दोनों को मिला लें। अब इसे, इस पेस्ट को blackheads वाली जगह पे लगाएं और 15 से 20 मिनट तक के लिए सूखने के लिए छोड़ दें। और 15 से 20 मिनट जब हो जाए देन हल्के हाथों से, हल्के हाथों से पानी का यूज़ करके इसे धो लें। और हफ्ते में अगर दो बार आप इसका इस्तेमाल करते हैं तो इसे blackheads धीरे-धीरे चले जाएंगे। नेक्स्ट है दालचीनी। दालचीनी तो लगभग सभी के किचन में होगा ही, मसाले के रूप में इसका यूज़ होता है, बट ये स्किन के लिए भी काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। जो दालचीनी का फेस मास्क होता है ना, वो blackheads हटाने में तो हेल्प करते ही है। अगर स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई हो गई है या पिंपल्स को हटाने में भी ये हेल्पफुल होते हैं। और इसका यूज़ करके चिकनी या ग्लोइंग स्किन पाने में, अगर स्क्रब की तरह इसका यूज़ किया जाए तो ग्लोइंग स्किन पाने में ये काफ़ी हेल्पफुल होते हैं। और यूज़ करने के लिए जस्ट आपको एक टेबल स्पून लेना है, दालचीनी का पाउडर लेना है और इस दालचीनी के पाउडर में शहद मिला देना है। अब इस दालचीनी पाउडर और शहद, इन दोनों को अगर मिला करके जो पेस्ट तैयार होता है, उसे, उस पेस्ट को कम से कम 15 मिनट तक के लिए अपने फेस पे लगाएं या फिर blackheads वाली जगह पे लगाएं। और देन 15 से 20 मिनट के बाद अच्छे फेस वॉश से अपने चेहरे को धो लें। और फेस वॉश, फेस को धोने के बाद मॉइस्चराइज़र ज़रूर लगाएं। इस पेस्ट को हफ्ते में एक बार ज़रूर यूज़ करें, blackheads इससे बिल्कुल चले जाएंगे।
हालांकि blackheads जो होते हैं वो ज़्यादातर ऑयली स्किन वालों को ज़्यादा होते हैं, लेकिन आप, अ, blackheads हटाने के लिए कैस्टर ऑयल और ऑलिव ऑयल को का भी यूज़ कर सकते हो। कैस्टर ऑयल और ऑलिव ऑयल, इन दोनों को इक्वल अमाउंट में आपको मिलाना है एंड देन blackheads वाले जगह पे लगाना है और रात भर लगा के छोड़ दें एंड देन सुबह उठकर जब चेहरे को नॉर्मल पानी से वॉश कर लें तो इससे चेहरे के मुहासे भी हट, हट जाएंगे और blackheads भी धीरे-धीरे चले जाएंगे। आप चाहें तो, अम, कैस्टर ऑयल में शहद मिला करके भी blackheads वाली जगह पे लगा सकते हैं। इस और 15 से 20 मिनट लगाने के बाद धो लें तो इससे भी blackheads बिल्कुल साफ़ हो जाते हैं। नेक्स्ट है मुल्तानी मिट्टी। अगर मुल्तानी मिट्टी में चंदन पाउडर मिलाकर पानी की हेल्प से मिलाकर एक पेस्ट तैयार करें और इस पेस्ट को चेहरे पे लगाएं। 10 से 15 मिनट तक लगाने के बाद blackheads की परेशानी बिल्कुल कम हो जाएगी और धीरे-धीरे blackheads चले जाएंगे। आप चाहें तो मुल्तानी मिट्टी में चंदन पाउडर की जगह पे नीम पाउडर, नीम पाउडर, गुलाब जल और नींबू का रस मिलाकर भी पेस्ट तैयार कर सकते हैं। इसके लिए क्या करना है, जस्ट मुल्तानी मिट्टी, नीम पाउडर और गुलाब जल और नींबू का रस, इन सबको मिलाकर एक, एक पेस्ट तैयार करें और इसे चेहरे पे लगाएं और 15 से 20 मिनट बाद चेहरे को धो लें। और हफ्ते में अगर आप एक बार ऐसा करते हो, कम से कम एक बार ज़रूर करें, हफ्ते में एक बार करें, उस दिन उसके बाद आपके चेहरे के जो blackheads हैं वो बिल्कुल चले जाएंगे। आलू, आलू से भी चेहरे का blackheads और वाइट हेड, whiteheads जो होते हैं दूर करने में हेल्प मिलती है। इवन इससे झुर्रियाँ भी कम हो जाती है। तो जस्ट आलू को छील कर इसके स्लाइस करना है और इसके स्लाइस को blackheads वाली जगह पे लगाना है, या फिर आप चाहें तो आलू, आलू का रस भी निकाल कर blackheads वाली जगह पे लगाएं। इससे blackheads पूरी तरह ख़त्म हो जाते हैं और स्किन बिल्कुल साफ़ हो जाती है। नेक्स्ट है ओटमील। ओटमील से बना अगर स्क्रब तैयार किया जाए ओटमील से तो वो blackheads को हटाने में हेल्प करते हैं। जस्ट आपको इसके लिए, अ, 2 चम्मच ओटमील लेना है और उसको दरदरा पीस लेना है या पानी में भिगो दे तो वो, अ, ये पेस्ट बन जाएगा। एंड देन उसमें दही और शहद मिला करके एक पेस्ट तैयार करें। इसके बाद इसे blackheads वाली जगह पे लगा दें और 15 से 20 मिनट तक के लगा कर छोड़ दें। 15 से 20 मिनट बाद नॉर्मल पानी से फेस को वॉश कर लें तो इससे भी blackheads चले जाते हैं। ओट्स मिल्क को वैसे भी स्क्रब की तरह यूज़, बॉडी के और पार्ट पे भी आप स्क्रब की तरह यूज़ कर सकते हैं।
नेक्स्ट है ग्रीन टी। ग्रीन टी की अगर पत्ती को भी आप पानी में, पानी के साथ मिलाकर अगर पेस्ट तैयार करते हैं और इस पेस्ट को भी आप अगर 15 से 20 मिनट तक के लिए blackheads वाली जगह पे लगा के छोड़ दें और उसके बाद नॉर्मल पानी से वॉश कर लें तो इससे भी blackheads चले जाते हैं। नेक्स्ट है नींबू। नींबू का जूस। नींबू के जूस में चूँकि सिट्रिक एसिड होता है तो ये एसिड डेड स्किन सेल्स को हटाने के लिए नेचुरल रूप से काम करता है। और नींबू के जूस में, नींबू के रस में विटामिन सी भी होता है जो कि स्किन के हेल्थ के लिए अच्छा होता है। ये कोलोन का प्रोडक्शन को बढ़ा देता है और स्किन के हेल्थ के लिए काफ़ी अच्छा होता है। नींबू का यूज़ करने से मुहासे भी कम होते हैं, कम निकलते हैं। तो यूज़ कैसे करना है इसको? तो सबसे पहले आपको चेहरे को फेस वॉश से साफ़ कर लेना है। इसके बाद एक चम्मच नींबू का रस लेना है और उसे रुई के, रुई की हेल्प से आप नींबू का जूस को blackheads पे लगाएं और कम से कम 10 से 15 मिनट तक लगा रहने दें या फिर रात भर के लिए भी लगा के छोड़ दें। सुबह या एक घंटे के बाद फेस को नॉर्मल पानी से वॉश कर लें। और ये अगर हफ्ते में आप दो बार करते हो तो इससे blackheads धीरे धीरे चले जाएंगे। नेक्स्ट है हल्दी। हल्दी और नारियल तेल दोनों, दोनों ही स्किन के लिए बेहतर होते हैं। तो इस दोनों की हेल्प से आप ज़िद्दी से ज़िद्दी blackheads को भी आसानी से हटा सकते हैं। इसके इस्तेमाल करने के लिए बस हल्दी और नारियल का तेल, इन दोनों को मिलाकर एक पेस्ट लगा बनाना है और इस पेस्ट को blackheads वाली जगह पे 15 मिनट तक के लिए लगा के छोड़ देना है। 15 मिनट के बाद आप इसे नॉर्मल पानी से वॉश कर लें और हफ्ते में अगर हफ्ते में एक बार भी आप इसका यूज़ कर रहे हैं तो देखेंगे जल्दी धीरे धीरे आपके blackheads कम होने लगेंगे। सेकेंड टिप है केले का छिलका। blackheads के ऊपर अगर केले के छिलके का अंदरूनी पार्ट अलग लगड़ा जाए, अंदर वाला पार्ट से अगर लगड़ा जाए तो इसे काफ़ी फ़ायदा मिलता है। इसे ब्लैक हेड, ये blackheads को कम करने का काम करती है।
ओके फ्रेंड्स, इस वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हाजिर होंगे कुछ नए टिप्स के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।